पूरे ब्रमांड में जुबान ही एक ऐसी चीज है जहां पर जहर और अम्रिद एक साथ रहते हैं सबसे अधिक घाव यदि कोई पहुंचा सकता है तो वो है हमारे शब्द, हमारे वचन, शब्द यदि चाहें तो अम्रिद बनकर आपको जीवन दान दे सकते हैं या फिर ग्रिणा का विश बनकर आपके जीवन को पीड़ा दाई बना सकते हैं एक बार एक आदमी का अपने पडोसी से जगड़ा हो गया उसे इतना क्रोध आया कि उसने अपने पडोसी को बहुत अबशब्द कहे जब क्रोध शांथ हुआ तो उसे बहुत पच्टावा हुआ वो अपने गुरू के पास गया और उनसे विनिती की कि ऐसा कुछ करिये कि सब पहले जैसा हो जाए इस पर गुरू ने कहा खूब सारे पंक इकठा करके बीच चुराहे पर रखकर फिर यहां आओ आदमी ने ऐसा ही किया और वो फिर गुरू के पास पहुँचा अब उसके गुरू ने कहा कि जाओ और सारे पंक इकठा करके अब उन्हें मेरे पास लाओ इस पर उस आदमी ने पूछा यह कैसे संभव है अब तक तो वहां एक पंक भी न होगा गुरू ने मुस्कुरा कर कहा बस यही तो होता है शब्दों के साथ भी शब्दों का चुनाव जहां भी थोड़ा सा भी गलत हुआ फिर कुछ भी पहले जैसा नहीं रहता शब्द समहरे बोलिये शब्द के हाथ न पाओ एक शब्द औशद करे एक शब्द करे घाओ किसी की अच्छाई का इतना भी फायदा मत उठाओ कि वो बुरा बनने के लिए मजबूर हो जाए बुरा हमेशा वही बनता है जो अच्छा बनकर तूट चुका होता है पसंद करना और प्यार करना दोनों अलग अलग चीज़े हैं जिन्हें भूल पसंद होता है वो उन्हें तोड़कर अपने पास रख लेते हैं पर जिन्हें फूलों से प्यार होता है वो उसे तोड़ते नहीं है बलकि उसकी देखभाल करते हैं मूलेवान वो नहीं जो ग्रहन किया जाता है बलकि मूलेवान तो वो है जो पचाया जाता है क्योंकि भोजन यदि ना पचे तो रोग बढ़ता है बात न पचे तो चुगली बढ़ती है प्रशंसा यदि ना पचे तो अहंकार बढ़ता है और राज न पचे तो खत्रा बढ़ता है दुख न पचने पर निराशा बढ़ती है और सुख न पचने पर पाप बढ़ता है इसलिए जो भी मिले उसे पचाना सीखिए इसी में जीवन का सार है खाली हाथ ही रह जाते हैं वो लोग जो दूसरों की खुश्यां छीन लेते हैं जीवन में जो भी करो पूर्ण समर्पन के साथ करो प्रेम करो तो मीरा जैसा प्रतीक्षा करो तो शबरी जैसी भक्ती करो तो हनुमान जैसी और शिष्य बनो तो अरजुन जैसा फकीरों की सहबत में बैठा कीजिए बाशाही का अंदाज खुद बहुद आ जाएगा प्रभू कहते हैं, तुम किसी का कुछ न बिगाड़ो, मैं तुम्हारा कुछ न बिगड़ने दूँगा घड़ी को सिर्फ देखो मत, बल्कि वो करो जो घड़ी करती है, बस चलते रहो अगर रास्ता खूबसूरत हो, तो पता करो कि किस मंजिल को जाता है, लेकिन अगर मंजिल खूबसूरत हो, तो रास्ते की परवाहा कभी मत करो वर्तमान से सुख लेने का प्रियास करो, भविश्य तो कपटी होता है, जो केवल आश्वासन देता है, गारंटी नहीं छोटी छोटी खुशिया ही तो जीने का सहारा बनती है इच्छाओं का क्या है वो तो पल-पल बदलती है जीवन में दो लोगों का होना बहुत जरूरी है एक क्रिश्ण का जो ना लड़े फिर भी जीत पक्की कर दे दूसरा कर्ण का जो हार सामने हो फिर भी साथ न छोड़े और ये अंतिन पंक्तियां आप सभी के लिए दूआ मिले बड़ो से साथ मिले अपनों से खुशियां मिले जग से रहमत मिले रब से प्यार मिले सब से बस यही दूआ है रब से सब खुश रहे आप से और आप खुश रहे सब से सबका खयाल रखना पर अपना भी खयाल रखना हमेशा मुस्कुराते रहना कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए